जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप सभी के लिए ध्यान से देखें, एंड तक देखें, क्योंकि अब सभी को पता है कि कल एक नोटिस आ गया SSC gd की तरफ से। मैं काफ़ी बार बोल चुका हूँ, हर एक वीडियो में मैंने बोला था कि जब भी SSC gd अगर कोई नोटिस देके डिले करेगी, अगर भर्ती डिले होगी तो SSC gd की तरफ से कोई ना कोई, यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कोई ना कोई नोटिस जरूर देगा। और वही बात हुई, उन्होंने नोटिस दे दिया है कि मई के फर्स्ट वीक में SSC gd की जो नोटिफिकेशन है वो आ जाएगी। दोस्तों SSC gd की नोटिफिकेशन अगर मई के फर्स्ट वीक में आएगी तो हो सकता है कि मई से फॉर्म स्टार्ट हो जाए या मई से जून तक चले, मई जून में चलेंगे फॉर्म, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर मई से भी स्टार्ट होंगे तो भी जून तक फॉर्म भरे जाएंगे। लेकिन उसके बाद में मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त में जो आपके एग्जाम होने उनकी डेट पोस्टपोन नहीं की गई है। अगर उनकी डेट पोस्टपोन होती तो एसएससी की तरफ से कोई ना कोई नोटिस अभी इस नोटिस के साथ में अटैच किया जाता या वो बात बताई जाती कि एक नोटिफिकेशन के साथ में एग्जाम डेट भी पोस्टपोन की गई है, लेकिन ऐसा नहीं है। लेकिन अभी आपके लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स है जो अभी तैयार करा लेने चाहिए और क्यों अभी तैयार करा लेने चाहिए, उसका भी मैं रीजन बताऊंगा। दोस्तों कई भी बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन आते हैं ईडब्ल्यूएस वालों के भी, और भी जो क्या-क्या जो मूल डॉक्यूमेंट्स है जिनमें आपके मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, अगर उनमें कोई भी मिस्टेक हुई आपके तो आप शर्तिया ये मान के चलिए जिस दिन आपकी ज्वाइनिंग आएगी ना उस दिन आपके आंसू आएंगे आंखों में, क्योंकि SSC gd की वैकेंसी में जो डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होने के बाद भी आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे फिजिकल के टाइम, उसके बाद में भी जब फाइनल मेरिट का समय रहेगा उस समय भी डॉक्यूमेंट्स के कारण, आपके फॉर्म के कारण आपने जितनी मिस्टेक कर दी आपके डॉक्यूमेंट्स में, जो भी आप मैं डॉक्यूमेंट्स बताने वाला हूँ, अगर इनमें आपने मिस्टेक कर दी तो आपको ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिलेगा, आपको पहले घर भेज दिया जाएगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो मैं आपको बता दूं कि जो मैं डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूं इनको आप अभी तैयार कर ले, अच्छे से तैयार कर ले। इनमें कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है। डॉक्यूमेंट्स तो आपके पास में होंगे जो मैं बता रहा हूँ, लेकिन गलतियों के साथ में, त्रुटियों के साथ में, और वो फिर चलेंगे नहीं दोस्तों, ठीक है। मैं काफ़ी बार इसलिए बोल रहा हूँ, डॉक्यूमेंट्स पे फोकस इसलिए करा रहा हूँ आप सभी का, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में अगर गलती हुई या फॉर्म भरने में अगर गलती हुई तो फ़ायदा क्या रहेगा आपकी तैयारी का, आपकी 3 साल 4 साल की मेहनत का, और जब 4 साल बाद में आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा तो उसके फ़ायदा क्या होगा। आप बहुत बड़ा नुकसान उठा जाओगे ज़िंदगी में और बहुत बाद में पछताओगे। बहुत बच्चे भी पछता रहे 2018 वाले, जिनके फॉर्म रिजेक्ट हो गए, जिनकी ज्वाइनिंग रिजेक्ट हो गई। बहुत सारे कमेंट्स आप पढ़ लेना नीचे, जो बच्चे पूछते रहते हैं कि सर हमारा क्या होगा। तो आप ऐसी गलती ना करें। इसीलिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो डॉक्यूमेंट्स है आपकी 10th क्लास की मार्कशीट, यानी आपकी जो 10th क्लास की मार्कशीट है उसको मूल आधार मानना है। मूल आधार का मतलब है कि मूल आधार आपकी होगी 10th क्लास की मार्कशीट। अब जितने भी आपके डॉक्यूमेंट है, चाहे आपका आधार कार्ड हो, चाहे आपके फादर के जैसे मूल निवास में आपके नाम हो, चाहे कास्ट सर्टिफिकेट में उनके नाम हो, और सेंट्रल गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। जो मैं बता रहा हूँ ये सेंट्रल गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, कौन से स्टेट गवर्नमेंट के होने चाहिए ये भी आप ध्यान से सुन लेना, ठीक है। अगर ईडब्ल्यूएस वाला या कास्ट सर्टिफिकेट जो आपका बनता है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ही होना चाहिए ये डॉक्यूमेंट्स, ध्यान रखना, नहीं तो इसका आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। कास्ट सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट है वो स्टेट का। तो दोस्तों आपकी टेंथ क्लास के मार्कशीट को आपको मान लेना आधार। आधार का मतलब है कि मूल आपका जो डॉक्यूमेंट है वो है टेंथ क्लास मार्कशीट। क्यों? क्योंकि उसके द्वारा आप ये भर्ती में देखने जा रहे हो। एक उसमें जो जन्म डेट है टेंथ क्लास की मार्कशीट, उस जन्म डेट में फॉर्म भरते समय अगर आपने जन्म डेट और टेंथ क्लास की मार्कशीट में जन्म डेट में अगर थोड़ा सा भी फर्क आ गया ना, महीने का या डेट का भी, तो आपका फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट, ठीक है। तो टेंथ क्लास की मार्कशीट मूल हो गई। अब टेंथ, अब काफ़ी सारे बच्चे क्या है जिनके माता पिता के नाम अलग है उनके डॉक्यूमेंट्स में, और उन बच्चों के डॉक्यूमेंट्स में माता पिता के नाम डिफरेंस है, या मीनिंग जैसे परवीन में P double V R A, उसमें I L लगा रखा है या ओ लगा रखा है, कहीं ना कहीं मिस्टेक है बहुत सारे बच्चों के। लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है कि जो डॉक्यूमेंट्स आपके लिए बनते हैं, यानी मूल निवास आपके लिए बनेगा, कास्ट सर्टिफिकेट आपके लिए बनेगा, ई डब्ल्यू एस वाला आपके लिए बनेगा, या O B C S C S T वाले वो आपके लिए बनेंगे। तो माता पिता के डॉक्यूमेंट्स में कोई भी नाम हो उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जो आपके काम में आएंगे ना उन डॉक्यूमेंट्स में आपके माता पिता का नाम आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखें। अब आपको डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से नहीं बनाने हैं या कौन कौन से सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं वो मैंने बता दिया। कास्ट सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, H I S C S T O B C किसी का भी हो, चाहे ई डब्ल्यू एस किसी का भी हो, आपका किसका होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, ठीक है। डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट है वो स्टेट का बनेगा, अदर स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं लेकिन उस पर स्टेट का आपको वही लगेगा। आप अदर स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं लेकिन आपका जो मूल निवास है वो जिस स्टेट का आप रहने वाले हो उस स्टेट का लगेगा, ठीक है। फिर आपको मूल निवास के आधार पर ही उस स्टेट की मेरिट में ही शामिल किया जाएगा। अगर आप अदर स्टेट से अप्लाई करते हो तो उस स्टेट की मेरिट में आपको शामिल किया जाएगा, लेकिन आपका मूल निवास उसी स्टेट का लगेगा जिसके आप रहने वाले हो, ठीक है। तो एक तो हो गया डोमिसाइल, एक हो गया कास्ट सर्टिफिकेट, ई डब्ल्यू एस वाले, O B C, S C, S T वाले, ये डॉक्यूमेंट जितने भी इनको भी जो सेंटर का बनता है उसको सेंटर का ही बनाना है, ये सारे सेंटर के बनते हैं। इसके अलावा आपका जो पैन कार्ड के लिए आप अप्लाई कर देना, भले आगे कर देना वो कोई अभी ज़रूर नहीं है, लेकिन आपका आधार कार्ड, आपका मीनिंग आपके आधार कार्ड में, यानी आपकी खुद की मीनिंग आपके आधार कार्ड में बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। एक आपका सिग्नेचर ध्यान रखना दोस्तों, जब फॉर्म भरने जाओ तो आपका जो सिग्नेचर करते हो वो सिग्नेचर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप इस भर्ती के दौरान सेम ही सिग्नेचर करना सब जगह, ठीक है। तो एक बार जो सिग्नेचर करो उसको अपनी नोटबुक में कर लेना, ताकि आपको पता रहे कि मैंने SSC GD में फॉर्म भरते समय कौन सा सिग्नेचर किया था, उसकी एक कॉपी ले लेना और वही सिग्नेचर एग्जाम के टाइम, वही फिजिकल के टाइम और वही मेडिकल के टाइम आपको करना है। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा होता है बायोमेट्रिक मैच नहीं खाता, तो फिर आपके सिग्नेचर के आधार पर आपको जांचा जाता है। तो अगर सिग्नेचर सेम हुआ तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं हुआ तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स है, यानी टेंथ क्लास की मार्कशीट मूल आधार है, उसके आधार पर आपको अपना आधार कार्ड, आपके जितने डॉक्यूमेंट्स है वो, आपका मूल निवास, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, जो ई डब्ल्यू एस वाला या एन सी सी सर्टिफिकेट है कईयों के पास में, वो एन सी सी वालों को भी हो सकता है कि इस बार पाँच नंबर मिले एन सी सी के, जिनके पास में सी सर्टिफिकेट है, और एन सी सी के जो भी दो और एक, दो नंबर, तीन नंबर और पाँच नंबर है वो मिल सकते हैं इस बार SSC gd में दोस्तों आपको। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करा लेने हैं और अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से, मैंने बताया टेंथ क्लास की मार्कशीट के अनुसार एक वर्ड का भी मीनिंग का भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये तैयार करके रखिए। जय हिंद, जय भारत।